नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चेनल में दोस्तों अगर आपका फून AMI का है और आपके फून से कोई फोटो डिलेट हो जाते हैं तो कैसे आप उस फोटो को वापस लाएंगे, कैसे आप उस फोटो को दुबारा रिकवर करेंगे आज किस ब्रीम आपको यही बताऊंगा कि अगर आपके AMI के फून से कोई फोटो डिलेट हो जाते हैं तो कैसे उसे रिकवर करेंगे तो दोस्तों AMI के फून में फोटो को रिकवर करने से पहले आपको यह जानना होगा कि आपके फून की AMI UI भरजन क्या है तो AMI UI भरजन जानने के लिए आपे ओपन करना होगा सेटिंग को और सेटिंग को ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे एबाउट में आते हैं तो यहाँ पे आपको एक उप्शन मिलता है AMI UI भरजन दोस्तों यह 11.0.1 से उपर होना चाहिए अगर यह आपके फोन में नहीं है तो आप अपने फोन को अपडेट कर लीजिएगा तो आपको वो वाला अप्शन मिल जाएगा फोटो रिकबर करने वाला अप्शन मिल जाएगा तो यहाँ से आते हैं back और चलते हैं अपने फोन की गैलेरी में तो दोस्तों यहाँ पे मैं अपने phone की gallery में हूँ, camera वाला gallery में हूँ और यहाँ से मैं कुछ photo को delete कर दे रहा हूँ आपको दिखलाने के लिए For example के लिए यहाँ से मैं 3 photo को select किया हूँ और 3 photo को select करने के बाद यहाँ पे इस delete वाले icon पे click करके मैं इस photo को यहाँ से delete कर दे रहा हूँ delete कर देने के बाद आपको आ जाना होगा back और फिर से अपने gallery को open करना होगा gallery को open कर देने के बाद यहाँ पे इसे scroll down करके इस तरब से आते हैं तो यहाँ पे आपको एक option मिल जाता है trash bin दोस्तो अगर आपका phone का MIUI version 11.0.1 से उपर होगा तभी ही आपको option मिलेगा trash bin का अगर आपके phone में यह option नहीं मिला है तो आप अपने phone को update कर लिजिएगा यहाँ पे हम open करते हैं इस trash bin को तो trash bin open हो जाने के बाद आप देख रहें कि आपके मैं 3 photo अभी अभी delete किया हूँ और यह 3 photo यहाँ पे आ चुका है दोस्तो यह photo यहाँ पे 30 days रहती है 30 days के अंदर अंदर अगर आप इसे recover नहीं करते हैं तो खुद बखुद यहाँ से delete हो जाता है सेम के इस वीडियो पे भी लागू होता है अगर आप वीडियो भी delete कर देते हैं अपने phone से तो यहाँ पे आ जाता है तो इसे recover करने के लिए यहाँ पे इस photo पे मैं long press करता हूँ और यहाँ पे आपको click करना होगा restore पे अगर आप इसे permanently delete करना चाते हैं तो यहाँ पे आपको click करना होगा लेकिन हमें restore करना है तो यहाँ पे हम click करें restore और यहाँ से यह photo फिर अपने वही जगा पे जाके save हो जाती है तो यहां से हम आते हैं back और एक बार फिर back आके अपने gallery को open करते हैं तो देखिए ये photo यहाँ पर आ चुका है तो दोस्तो इस तरह से अपने MI के phone से delete हुए photo को आप recover कर सकते हैं उमिद करते हैं छोटी से video आपके काम कियोगी आपके helpful होगी दोस्तो गर वीडियो चले के तुछ लाइक कीजिए share कीजिए अपना दोस्तों में whatsapp facebook ग्रूप में और एसे ही simple simple वीडियो में अपने channel पर लेके आते रहता हूँ तो आप मेरे channel को जुरूर subscribe कीजिएगा मिलते एक नए उडियो में तब तक लेपने ख्याल रखेगा बाइ